यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए bsc agriculture 5th semester का जो अभी अभी पेपर हुआ है Rainfaid and dryland agriculture का, इस पेपर का Solution लाया हूं। तो फटाफट से आप लोग अपना आंसर मिला लीजिए। आज जो हमारी सीरीज़ है ये डी सीरीज़ है, तो चलिए आंसर मिला लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये वीडियो जो है अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो भी अपना आंसर मिला सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको आपके पेपर से संबंधित नोट्स और पेपर का सबसे सटीक Solution सबसे पहले प्रोवाइड कराया जाता है। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है कि फिल्म बनाने वाले वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ का संबंध है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा Mobi leak, option number A सही होगा। अगला प्रश्न है परिशुद्ध खेती को कहते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी स्पेसिफिक खेती। अगला प्रश्न है परिशुद्ध खेती की अधिक महत्व वाली तकनीक कौन है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है चौथा नंबर, परिशुद्ध खेती है, तो परिशुद्ध खेती जो है इसमें भी ऑप्शन नंबर डी होगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है परिशुद्ध कृषि प्रसिद्ध है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है खाद और प्रबंध में सुधार और अन्य इनपुट का हिस्सा है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है वर्गीकरण की स्पेक्ट्रल विभिन्नताओं का प्रयोग करती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विजुअल इमेज की व्याख्या, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है खेती करने के तरीकों का सबसे करीबी है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा क्रॉप यील्ड, फसल उपज, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला प्रश्न है नौ नंबर, मृदा का नक्शा सूचना देता है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है दसवां नंबर, फसल अनुकूलन है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, पौधे में पानी की कमी का सीधा प्रभाव होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है बारह नंबर, कौन सा एमिनो एसिड नमी दबाव का अच्छा संकेत है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी प्रोलिन। अगला प्रश्न है फसल पौधों की विकास प्रक्रिया और मुख्य पर्यावरणीय कारक के बीच संबंध को कहते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी फसल अनुकूलन। अगला प्रश्न है चौदह नंबर, परिशुद्ध खेती को इस रूप में भी जानते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विशिष्ट विशिष्ट प्रबंधन स्थल, इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न है कि प्राकृतिक कृषि का उत्तम उदाहरण है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी टिकाऊ खेती। अगला प्रश्न है सोलह नंबर, अर्ध शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्रों में भारत में शुष्क खेती की सामान्य पद्धति अपनाई जाती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अंतःसस्यन, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है, शुष्क कृषि क्षेत्रों में औसत वार्षिक वर्षा होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी सात सौ पचास से ग्यारह सौ पचास मिलीमीटर। अगला प्रश्न है, फसल उत्पादन तथा खेत में प्रयोग किए गए कुल पानी की मात्रा के अनुपात को कहते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए जल उपयोग दक्षता, वाटर यूज इफिशियंसी। अगला प्रश्न है, मृदा में मृदा के अंदर पानी के प्रवेश को कहते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी अंतःसस्यन, अंतःसंदन, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला बीस नंबर प्रश्न है, इक्रीसेट स्थापित हुआ था, तो इक्रीसेट जो है उन्नीस सौ बहत्तर में स्थापित हुआ था, इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर, जल जल समेट तकनीक का उपयोग किया जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी बारानी क्षेत्रों में। बाईस नंबर प्रश्न है, इन सीटू जल संग्रहण करता है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा अपवाह पुनर्चक्रण, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। दोस्तों इस वीडियो को सभी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आगे आने वाले पेपर का सॉल्यूशन और नोट्स सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तेईस नंबर प्रश्न है, कंटूर मेड़बंदी में उपयुक्त ढाल होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए छः परसेंट। अगला प्रश्न है, शून्य जुताई पद्धति में भूमि का ऊपरी परत होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अधिक स्थूल घनत्व वाली। अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर, ईटी दर को निर्धारित करने वाला सबसे मुख्य कारक है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जलवायु की दशा। अगला प्रश्न है कि क्षरण नियंत्रण की यांत्रिक विधि कौन सी है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है कि central research institute for dryland agriculture स्थित है, तो ये जो है हैदराबाद में स्थित है, इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है अट्ठाईस नंबर, पट्टीदार खेती का कौन सा रूप है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। अगला है मिट्टी की पपड़ी से कम होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा इनफिल्ट्रेशन अंतःसंदन स्यंदन, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन किसमें डब्ल्यू यू ई अधिक होती है, वाटर यूज इफिशियंसी सबसे अधिक होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रागी, ऑप्शन नंबर डी। अगला है न्यूनतम भूपरिष्करण की अवधारणा की शुरुआत हुई थी, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा यूएसए में, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है बत्तीस नंबर, प्राकृतिक या सामान्य क्षरण कहलाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा भूगर्भीय क्षरण, geological erosion, option number B सही होगा। अगला प्रश्न है अपवाह जल को जलाशय में इकट्ठा करने की जल संग्रहण तकनीक है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है कि एकल फसल की अपेक्षा अंतः अंतःसस्यन की जल उपयोग दक्षता होती है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर ए सही होगा, अधिक। अगला प्रश्न है, भारत में मिश्रित फसल प्रणाली प्रमुखतया क्षेत्रों में अपनाई जाती है, तो ये जो है शुष्क क्षेत्रों में अपनाई जाती है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, उत्सर्जन नापने के लिए मुख्यतः किस एवोपोमीटर का प्रयोग किया जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा Sunken screen evaporimeter, option number B सही होगा। अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, गली सस्यन का अर्थ है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पेड़ की तेज बढ़ाने वाली प्रजातियों के खा, बीच खाली पड़ी भूमि में केवल कम अवधि की फसलें उगाना। अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर, भारत में प्रथम ड्राईलैंड रिसर्च स्टेशन 1923 में स्थापना हुई थी, तो ये जो है मंजीरी में हुई थी, इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न है, हवा की गति को मापने में किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो एनीमोमीटर का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है, जल समे जल समेट है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा geological geo hydrological unit, option number B सही होगा। अगला प्रश्न है, फसल बुआई वाले क्षेत्रों में लाइसीमीटर से किसकी मात्रा मापते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा वास्तविक ईटी, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न है, संचयी पैन वाष्पीकरण के द्वारा पाँच जीरो दशमलव पाँच अनुपात एवं पाँच सेंटीमीटर गहराई में सिंचाई आवश्यक है, तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हमें नहीं मिला है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, एफ आई आर बी पद्धति से गेहूं की बुआई की जाती है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा रेज्ड बेड में बेड पर, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है, गली फसल के रूप में जाना जाता है, तो गली फसल के रूप में हेज रो इंटरक्रॉपिंग को जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसका। अगला है पैंतालीस नंबर, उदग्र पलवार एक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए वानस्पतिक पलवार। अगला है छियालीस नंबर, हवा चलने की दिशा कहलाती है, तो विंडवर्ड, इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि मुख्यतः फसल पद्धति प्रभावित होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A agro climatic condition. अगला प्रश्न है अड़तालीस नंबर, सामान्य जलवायु की अपेक्षा अगर शुष्क जलवायु की अवस्था लंबे समय तक रहती है तो उत्पन्न होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सूखा, ड्रॉट, ऑप्शन नंबर ए सही होगा इसका। अगला प्रश्न है कि सूखा क्या है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, किसी विशेष क्षेत्र में सामान्य से कम वर्षा की अवधि में हो। अगला प्रश्न है कि सूखे के लिए बेहतर प्रक्रिया है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा कि बेहतर प्रक्रिया है, इसका सही आंसर है विकास रेड। सॉरी दोस्तों, इसका आंसर जो है हमें नहीं मिला है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इक्यावन नंबर है कि सूखे की प्राथमिक आपदा कौन सी है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा वन्य जीव की क्षति। अगला प्रश्न है कि सूखे की स्थिति में खेती करने से उत्पन्न होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अस्थायी मृदा क्षरण, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तिरपन नंबर प्रश्न है कि सूखे का प्राकृतिक क्षरण क्षरण कारण क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा वर्षा की विफलता, ऑप्शन नंबर ए। चौवन नंबर प्रश्न है, ठूंठ पलवाल का संबंध है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा मृदा एवं जल की हानि में कमी। अगला प्रश्न है पचपन नंबर कि पौधों की ऊपरी सतह में किसी भी प्रकार का पदार्थ प्रयोग करने से जल हानि कम होती है या कहलाता है, तो इसका जो सही आंसर है वो है वाष्पन प्रतिरोधी, ऑप्शन नंबर सी सही है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर की स्टोमेटा बंद करने वाला वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ है, तो ये जो है abscisic acid A B A, option number C सही होगा इसका। सत्तावन नंबर है कि National Bureau of Soil Survey and Land Use Planning स्थित है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी नागपुर में। अगला प्रश्न है अट्ठावन नंबर, जब 1150 मिलीमीटर से अधिक वर्षा होती है तो यह कहलाता है, तो इसे बारानी खेती कहा जाता है, rainfed farming, option number B सही होगा। अगला है कि शुष्क क्षेत्र खेती में फसल अवधि होती है, तो ये जो है 200 से कम होती है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। लास्ट प्रश्न है, जल संग्रहण शब्द किसने दिया था? तो जल संग्रहण शब्द जो है वो मायर्स ने दिया था, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। दोस्तों वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको पेपर से संबंधित नोट्स और पेपर का सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाता है।